गुद मॉर्निंग बच्चो पिछली मैस की क्लास में हमने पेश 32 और 33 सोल किया था आज हम 34 और 35 सोल करेंगे So 34 पेश देखिए comparison of numbers, number का comparison, तो we use a symbol, ये वाला symbol to compare the two numbers, ये दो number को compare करता है Bigger number open side, इसकी open side में बड़ी digit होती है और close side में छोटी digit होती है, यानि छोटा number होता है अब देखिए bigger number is always written towards the open side of symbol इस symbol की open side body digit होती है और smaller digit की side ये close होता है अब to show both number equal we use the symbol हम जो equal का symbol होता है वो दोनों side same digit होती है जब use करते हैं देखिए अब put symbol in the given blocks ये ये वाले symbol है यो इन में भरने है हमें इन में रखने है 7, 9, 7 और 9 में 9 bigger है इसलिए इसकी open side 9 की side होगी हो और 7 smaller है इसलिए close side 7 की side होगी इसी तरह 16 और 14 में 16 bigger है इसलिए open side 16 की side और 14 नमबर smaller है इसलिए इसकी symbol की close side 14 की side होगी इसी तरह 12 और 13 में 13 bigger है इसलिए open side 13 की side और close side 12 की side इसी तरह 15 और 15 देखिए अब ये 15 और 15 सेम डिजिट है दोनों side तो हम इसमें equal का symbol रखेंगे यानि भरेंगे फिल करेंगे 4 और 4 ये भी अपने same number है इसलिए इसमें भी हम equal का symbol फिल करेंगे 11 और 12 में हम 12 bigger side है इसलिए हम इसकी open side 12 की side रखेंगे और 11 की side close side इसी तरह 14 और 15 में 15 की side open होगा होगा symbol और close side 14 की side होगा 18 और 19 में 9 bigger number है इसलिए इसका symbol का open side 19 की side और close side 18 की side होगे अब देखिए 35 page इसमें ये हमने पहले भी करवा चुके हैं तिक दा bigger number in each group इस group में देखिए हम bigger number आप अपने को पर्टिक लगाना है 16 19 और 20 20 में 16 19 और 20 में bigger कौन सा है 20 क्योंकि ये 19 20 से smaller 19 है और 19 से smaller 16 है इसलिए सबसे bigger हुआ 20 तो हम 20 पर टिक लगाएंगे इसी तरह 19 11 और 9 में 19 बिगर है इसी तरह 11 15 और 6 में 15 बिगर है तो हम 15 पर टिक लगाएंगे इसी तरह 10 16 और 17 पर 17 बिगर है तो इस पर लगाएंगे 18 13 और 12 में 18 पर हम टिक लगाएंगे 13 7 और 17 पर 17 बिगर है इसलिए हम 17 पर टिक लगाएंगे इसी तरह देखिए टिक दा इसमोलर नंबर टू इस ग्रूप अब इसमें इसमोलर जो नंबर है तीनों में जो इसमोलर है उस पर हम टिक लगाएंगे 10 18 और 11 10 18 और 11 में कौन सा इसमोलर है 10 इसी तरह 12 17 और 13 में 12 समोलर है 17 9 और 11 में 9 समोलर है इसी तरह 17 15 और 12 में 12 समोलर है 4 8 और 20 में 4 समोलर है 9, 20 और 18 में 9 स्मूलर है अब ये दोनों पेज 34 और 35 आपको बुक में फिल करना है और 38 पेज आपको बुक में वर्कशीट है जो आपको खुद से करनी है तो ये एक पिच्चर बनी हुई है इसमें 1 से लेके 20 तक आपको सबको जोईन करना है और एक पिच्चर बनेगी उस पे फिर आपको कलर करना है ओके थेंक यू